तो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A S S education के एक और शानदार वीडियो में। आज की शानदार वीडियो में आप सभी को Physics के ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि समय आपके लिए बहुत कम बचा है, इस शेष समय में इन सभी टॉपिक को अच्छे से तैयार कर लीजिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जो कि पूरे क्वेश्चन मतलब पूरे किताब से है और जो कि पूरा क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ लीजिए और उसके बाद आंसर इसका आप ढूंढ लीजिएगा या नहीं पाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम आपको इसके क्वेश्चन इसके आंसर जरूर बताएंगे। ठीक, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो और प्लीज चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम एक एक टॉपिक करके चलते हैं, एक एक पॉइंट को देखते हैं कि किस तरीके से इसे तैयार करना है, कितना इंपॉर्टेंट है, इस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए ठीक, तो आप जैसे कि यहां से देख सकते हैं कि इतना हमने इतना सारा लिखा है, इतने टॉपिक हैं, इस सभी टॉपिक में सब महत्वपूर्ण ही है। ठीक, चलिए हम बात करते हैं यहां से। सबसे पहला है कि कूलाम का नियम। कूलाम का नियम भैया आपके बोर्ड पेपर में पूरे के पूरे पांच नंबर का पूछा जाता है, जो कि हमने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। तो आपको इसके वीडियो में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हम बता देंगे, वहां से आप जाके देख सकते हैं और उसके बाद अच्छे से समझाए भी हैं, तो इसको तैयार कर लीजिएगा। यहाँ इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, और उसके बाद दूसरा यहाँ से है द्विध्रुव आघूर्ण। द्विध्रुव आघूर्ण यह भी इंपॉर्टेंट है, यह भी आपके पांच नंबर से पांच नंबर के क्वेश्चन में आता है और रिलेटेड क्वेश्चन बहुत आते हैं। ठीक, अब चलिए यहाँ से तीसरा है गॉस की प्रमेय। गॉस की प्रमेय भी यहाँ से इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से आपके पांच से सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक, अब बचा यहाँ चौथा है कि विभ-, विद्युत विभव तथा विभवांतर। ठीक, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, क्योंकि इसमें से भी भैया पांच, तीन से पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन आपके बोर्ड पेपर में तीन नंबर पांच नंबर कितने महत्वपूर्ण है वो तो आपके जब रिजल्ट आता है तभी आपको समझ में आता है। ठीक, चलिए यहां से आपका पांचवा नंबर है इलेक्ट्रॉनिक बोल्ट। इलेक्ट्रॉन बोल्ट, यह भी आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है भैया, इसे भी तैयार कर लीजिए अच्छे से। ठीक, ओम का नियम तो पूछिए ही ना, यहाँ तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूरे टॉपिक में सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें से आपके सात से दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक, आपके सात से दस नंबर क्वेश्चन इसी से पूछे जाते हैं, तो आप सोच सकते हैं कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि दस नंबर बोर्ड पेपर में इतना महत्वपूर्ण होता है कि जितना आप सोच भी नहीं सकते हैं। ठीक, चलिए यहाँ से सातवां है विद्युत एम्पियर, ठीक, विद्युत एम्पियर जो कि आपके पांच नंबर का भी क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है, यह भी इंपॉर्टेंट। जितने भी आपको टॉपिक दिख रहे हैं यह सभी क्या है, इंपॉर्टेंट ही हैं, ठीक। आठवां है विशिष्ट प्रतिरोध, यह तो इंपॉर्टेंट है ही भैया, इसे भी तैयार कर लीजिएगा। यहाँ भी बोर्ड पेपर में इससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ पांच नंबर, तीन नंबर से पांच नंबर के भी क्वेश्चन इससे आते हैं, ठीक। अब यहाँ से नौवां नंबर है प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश का अपवर्तन यहाँ तो इंपॉर्टेंट है भैया, आप कक्षा नौ में भी पढ़ चुके हैं, मतलब नौ में नहीं पढ़े हैं, दस में पढ़े हैं, ठीक। इससे ही बारह में आपको क्या कर दिया गया है, विस्तृत रूप से कर दिया गया है, ठीक। तो इसे भी तैयार कर लीजिएगा। चलिए यहाँ से हाइगेंस का तरंग सिद्धांत, हाइगेंस का तरंग सिद्धांत यहाँ भी क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इससे भी क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि आपके तीन तीन नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या फिर आपके एक भी नंबर के यदि क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुविकल्पी में पूछे भी जाते हैं, तब पर भी एक नंबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक। 99% बनाने के लिए एक नंबर इतना महत्वपूर्ण है कि आप जब परसेंटेज आपका निकालेंगे तब आपके लिए समझ में आएगा। चलिए यहाँ से दस नंबर है गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन, ठीक। यह भी गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन, यह भी क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक। अब यहां से बारह नंबर है व्यक्तिकरण, व्यतिकरण, वि, विवर्तन और कार्यफल, ठीक। इस तरीके से है, यह भी क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक। यह भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसमें से भी दो तीन क्वेश्चन आते हैं, ठीक। अब यहां से है तेरह नंबर रेखीय आवेश घनत्व तथा आवेश का पृष्ठीय घनत्व, यह भी क्या है भैया, इंपॉर्टेंट ही है। इससे भी तीन से तीन या दो क्वेश्चन आते हैं, लेकिन यहाँ भी तीन तीन नंबर के क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तीन तीन नंबर के क्वेश्चन आते हैं, यह भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी तैयार कर लीजिए, ठीक। अब यहाँ से है समांतर प्लेट संधारिता की धारिता, ठीक, यह भी क्या है, इंपॉर्टेंट है। इसमें से तो भैया तीन से पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक, क्योंकि इसमें से तो तीन, दो तीन क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि जो कि आना ही आना है, ठीक। चलिए यहाँ से पंद्रह नंबर है, है कि अनुगमन वेग, यह भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ से दो तीन, दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। यह भी क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक, इसे भी तैयार कर लीजिए, ठीक। यहाँ से भैया नर्मलता एवं फर्मलता, ठीक, यह भी क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक, यह भी इंपॉर्टेंट है। इसमें से क्वेश्चन बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछा जाता है फार्मूले के रूप में, ठीक, जिसे आपको एक नंबर के लिए होता है और उसमें टिक लगाना होता है। लेकिन टिक लगाने के लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, इसका पूरा सूत्र या फिर इसके लिए पूरा आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक। अब चलिए यहाँ से सत्रह नंबर है धारा एवं और अनुगमन वेग में संबंध, धारा और अनुगमन में वेग में संबंध, ठीक। कभी-कभी इसको क्या कर देता है कि सिद्ध करने के लिए भी दिया जाता है बोर्ड पेपर में, ठीक, जो कि सिद्ध करने के लिए जब आता है तो पांच से सात नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक, पांच से सात नंबर का क्वेश्चन जब आता है तो उसमें भैया आपको सिद्ध करने के लिए आसान, एकदम आसान होता है, लेकिन थोड़ा आप मेहनत करे रहेंगे तो और भी आसान हो जाएगा आपके लिए। चलिए यहां से 18 नंबर है स्नेल का आंतरिक प्रतिरोध व्यंजन सहित, ठीक, यहां से स्नेल का, स्नेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना है भैया और व्यंजन सहित, व्यंजन का मतलब होता है सूत्र सहित, ठीक, सूत्र सहित आपको इसे ज्ञात करना है, ठीक। यह भी क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट है भैया, और इसमें से दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो भी तीन तीन नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। अब यहां से है 19 नंबर धारा घनत्व। धारा घनत्व यह चैप्टर तो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट ही है भैया, क्योंकि यहां से पांच से सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वो भी आपके पांच से सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। यहाँ है नीतिकरण कोण, नीति कोण, यह भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ भी आपके लिए बहुविकल्पी और लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ज्यादातर आपके लिए यहाँ से बहुविकल्पी ही पूछा जाता है, ठीक। अब देखिए यहाँ से 21 नंबर है लॉरेंज बल एम्पियर का परिपथीय नियम, ठीक, परिपथीय नियम है, ठीक। यह भी क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक। इंपॉर्टेंट इसलिए है भैया कि क्योंकि इसमें देखिए लॉरेंज बल और एम्पियर का परिपथीय नियम, यहाँ दो नियम है, ठीक, दोनों अलग अलग है, लॉरेंज बल और एम्पियर का परिपथीय नियम, यह दोनों अलग अलग है, इसलिए क्या है कि यह इंपॉर्टेंट है, ठीक। दोनों के लिए आपको सूत्र याद करना सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि लॉरेंज बल का जो सूत्र होता है वह आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन के रूप में पूछता है, ठीक, एक नंबर के क्वेश्चन में। लेकिन इसका जब लॉन्ग क्वेश्चन पूछा, पूछता है वह इंपॉर्टेंट होता है, वह आपके पांच नंबर का क्वेश्चन पूछता है, पांच से सात नंबर का, ठीक। तो इसलिए यह दोनों क्या है भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे बिल्कुल तैयार ही कर लीजिएगा, छोड़िएगा नहीं एक भी टॉपिक, क्योंकि आपके पास शेष बहुत कम समय बचे हैं, ठीक। इन्हीं कम समयों में आप अच्छे से तैयारी कर लेंगे तभी, तभी आपके 99% आएंगे, ठीक। 100% लाना है तो इन सभी टॉपिक को अच्छे से तैयार कर लीजिए, ठीक। चलिए यहां से हम बात करते हैं कि स्वप्रेरण, स्वप्रेरण, ठीक, इसमें से भी भैया आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन आते हैं, ठीक, इसे भी तैयार कर लीजिएगा। अब यहां से 23 नंबर में है क्लोराइड का नियम, कोलराउश का नियम, यह कोलराउश का जो नियम होता है यह सूत्र के रूप में पूछा जाता है, सूत्र इसका लिखना होता है, ठीक, बहुविकल्पी के रूप में भी आता है, लॉन्ग क्वेश्चन भी आता है। यह बहुविकल्पी में जब पूछा जाता है एक नंबर का होता है और उसके बाद तीन से पांच नंबर का भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक। यहां से है आप देखिए 24 नंबर पीएनपी तथा एनडीएन, ठीक।
इसका दोनों का क्या होता है, कभी-कभी बहुत एक दो नंबर का जो क्वेश्चन आता है उसमें क्या होता है, इन दोनों का फुल फॉर्म पूछता है, ठीक। इनका फुल फॉर्म आप लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, ठीक। और उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन इसके बारे में भी लिखना आता है, लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछता है, ठीक। इसे भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलिए यहां से 25 नंबर में है, लास्ट है ओ आर गेट साड़ी तथा चित्र, ठीक। इसका भी क्या होता है कि चित्र इसका भी बनाना आता है, ठीक, इसका भी चित्र बनाने के लिए आता है, ठीक, और इसके भी चित्र बनाने के लिए आता है ओ आर गेट साड़ी तथा चित्र, ठीक। इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक, ताकि आपके बोर्ड पेपर में इन सबसे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है, ठीक, यह पूरे किताब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक, पूरे पॉइंट है, ठीक, इसे अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। आप 100% हम कहते हैं कि आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों तक। मिलते हैं और किसी मजेदार वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, good bye, जय हिंद।